नमस्कार आप सभी को। तो आप सभी ने रेलवे का फॉर्म भर दिया है, जेई का फॉर्म भर लिया है, है ना। अब आप ये सोच रहे हो कि पढ़ना कहाँ से है, कैसे पढ़ें, कौन सा कोर्स खरीदें, कैसे आगे बढ़ें, है ना। तो देखिए, अगर आप पहले से प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको पता है आपको कैसे पढ़ना है। आप चाहे तो लूसेंट से पढ़ सकते हो, आपके पास साइंस की बुक्स हैं, तो आप जहाँ से चाहो वहाँ से एक बार उसको पढ़ सकते हो। आपको पता है, आप इंजीनियरिंग कर चुके हो, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि हमें साइंस कैसे पढ़ना है, क्योंकि हमें पता है कि प्री में भी साइंस इंपॉर्टेंट है, मेंस में भी साइंस इंपॉर्टेंट है, Physics और Chemistry मेंस में भी आने वाला है। चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हो, whether you are from civil, mechanical, electrical, electronics, आप किसी भी स्ट्रीम से हो, इवन सीएमए से भी हो, सीएमए का फॉर्म भी भरा है, यानी बीएससी वाले भी हो, बीएससी एमएससी वाले भी हो, तो भी आपको साइंस तो पढ़नी ही है। और बहुत सारे लोग यहाँ पे ऐसे होंगे जिन्होंने साइंस छुआ ही नहीं होगा, बहुत दिनों से, बहुत टाइम हो गया होगा, बहुत सारे लोग जॉब कर रहे होंगे, बहुत सारे लोग अपना काम कर रहे होंगे, बहुत सारे लोग बिजनेस कर रहे होंगे, और अब ये फॉर्म देख के उनको लग रहा है कि हम भी जेई बन सकते हैं रेलवे में, है ना। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है ये, तो आप सभी को ये पता होगा। तो चलिए आज हम डिस्कस करेंगे कि हमें साइंस पढ़ना कैसे है और कहाँ से पढ़ेंगे, क्या-क्या Syllabus है, कैसे कैसे इसे डिस्कस करना है। तो शुरू करते हैं। यहाँ पे आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि, अ, रेलवे का जेई का नोटिफिकेशन मैंने ओपन कर रखा है। पहले हम Syllabus से गो थ्रू होंगे कि क्या-क्या आने वाला है, कैसे कैसे एग्जाम पैटर्न होगा, और उसके बाद हम साइंस का Syllabus डिस्कस करेंगे, ठीक है, कि क्या-क्या पढ़ना है साइंस में, कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द फर्स्ट थिंग। सबसे पहले हम चलेंगे Syllabus पे। ये दिया हुआ है आपका पेज नंबर 12 पे, ठीक है। तो आपने अगर आपको आपके पास Syllabus है तो आप एक बार खुद भी उसको गो थ्रू कर लेना, ठीक है। हर चीज दूसरे पे डिपेंड होके नहीं करनी चाहिए। मैं आपको हेल्प कर रहा हूं, बाकी सारी चीजें आपको खुद से करनी है। अगर कोई आपको पढ़ा रहा है, आप कोई कोर्स ले भी रहे हो और आप सोचते हो कि वो आपको पढ़ा के पास करा देगा, that is not the thing. आपको खुद से पढ़ना होगा, खुद से सारी चीजें करनी होंगी, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं फ्रॉम द फर्स्ट थिंग। ये है हमारा प्री, ठीक है। ये यहाँ पे हमारा प्री का एग्जाम Syllabus है, एग्जाम पैटर्न है। अगर हम मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में आपको यहाँ पूरा क्लियरली लिखा हुआ है, number system, BODMAS, decimal, fraction, LCM, HCM, LCM, HCF, relation, ratio, proportion, percentage, mensuration, Time and work, time and distance, simple interest, compound interest, profit and loss, algebra, ये सारी चीजें आने वाली हैं। उसी तरीके से रीजनिंग में दिया हुआ है analogy, alphabetical and number series, coding decoding, mathematical operations, relationship, syllogism, jumbling, Venn diagram, data interpretation, sufficiency, ठीक है, conclusion and decision making, similarities, ठीक है, ये सारी चीजें आपको दी हुई हैं, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि हमारा जनरल अवेयरनेस और जनरल साइंस में क्या आने वाला है। जनरल अवेयरनेस का बहुत बड़ा पार्ट नहीं है, अभी हम इसकी भी बात करेंगे कितना आने वाला है जनरल अवेयरनेस। सबसे ज्यादा करंट अफेयर, ठीक है, Indian geography, culture and history of India including is freedom struggle, मतलब मॉडर्न हिस्ट्री भी आने वाली है, Indian polity and constitution, economics, EVS, sports. अभी देखो आप, अभी हमारा ओलंपिक हुआ है, पैरालंपिक्स हुए हैं, बहुत सारे gold medal, silver medal, bronze medal आए हैं पैरालंपिक्स में। बहुत अच्छी अच्छी शीतल देवी ने आप को आपने देखा होगा, ठीक है। तो ये सारी चीजों से क्वेश्चन बन ही सकते हैं एकदम, मैं ये नहीं कहूंगा बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन किसी ना किसी शिफ्ट में तो आने ही वाले हैं, ठीक है। हो सकता है आपकी शिफ्ट में आ जाए, तो बी प्रिपेयर्ड फॉर दैट। अब हम बात करने वाले हैं जनरल साइंस का। तो यहाँ देखो क्लियरली लिखा हुआ है physics, chemistry and life science. Life science का मतलब Biology, ठीक है। ये टेंथ लेवल तक आएगा, सीबीएसई का Syllabus आएगा। द सेक्शन वाइज मार्क्स कैसे आएंगे, देखो मैथ्स में आपके तीस क्वेश्चंस होंगे, रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन होंगे, जनरल अवेयरनेस के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, जिसमें सारा आपका current affair, geography, history, polity, economics, EVS सब कुछ होगा, ठीक है, उस पंद्रह ही क्वेश्चन में। Syllabus बड़ा किसका है? साइंस का, और इजी है, ये तीस में से तीस नंबर पाए जा सकते हैं, इसमें तीस में से तीस नंबर पाए जा सकते हैं। जितनी मेहनत आप मैथ्स में करोगे, करनी ही पड़ेगी मेहनत, उससे कम मेहनत में आप साइंस को इजीली पढ़ ले जाओगे, क्योंकि ये आपने बहुत पहले से पढ़ा हुआ है और इसमें बहुत ज़्यादा फॉर्मूला यूज नहीं होने वाला है, बहुत सारे ट्रिक्स नहीं यूज होने वाले हैं। आपने सिंपली कॉन्सेप्ट पढ़ा, क्वेश्चन आया, सॉल्व किया, ठीक है। और ये इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स होते हैं, आपको पता है, अगर आपने इंजीनियरिंग करी है तो आपका इंटरेस्ट साइंस में था तभी करी है, है ना। तो आइए समझते हैं इसको। तीस नंबर के हो गए आपके कहाँ पे, प्री में, ठीक है, तीस मार्क्स के क्वेश्चन। आज जरा मेंस की बात कर लेते हैं, स्टेज टू। अब स्टेज टू में देखो क्या क्या चीजें तो वही रहेंगी, एक आपकी टेक्निकल एबिलिटी बढ़ जाएगी, यानी अगर आप सिविल से हो तो सिविल के क्वेश्चन होंगे, मैकेनिकल से हो तो मैकेनिकल के क्वेश्चन होंगे, इलेक्ट्रिकल से हो तो इलेक्ट्रिकल के होंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स के हो तो इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन होंगे, जिस भी ब्रांच से आपने फॉर्म भरा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ भी देखो, ये देखो, ये जो जनरल अवेयरनेस यानी जो जनरल क्वेश्चंस होंगे, general awareness, computer application, EVS, pollution control, इसके क्वेश्चन आपको आएंगे पंद्रह पंद्रह दस दस, ठीक है, सौ क्वेश्चन होंगे आपकी कोर ब्रांच के। अब इसमें से भी ये पंद्रह नंबर आप इजीली पा सकते हो Physics और Chemistry में। और Physics और Chemistry के क्वेश्चंस कैसे होंगे, तो Physics और Chemistry के क्वेश्चंस देखो यहाँ पे लिखा हुआ है अप टू टेंथ लेवल, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे लिखा हुआ है कहाँ तक, अप टू टेंथ, सीबीएसई पैटर्न से, ठीक है। तो Physics Chemistry भाई जो आप अच्छे से पढ़ लो प्री में, ताकि मेंस में उसके लिए आपको ध्यान ही ना देना पड़े। मेंस में आपको एक एक्स्ट्रा पढ़ना होगा बस कंप्यूटर, क्योंकि जनरल अवेयरनेस आप पढ़ते हुए आ रहे हो मेंस प्री में, ईवीएस आप पढ़ते हुए आ रहे हो, पॉल्यूशन कंट्रोल थोड़ा सा Syllabus है, दस क्वेश्चन आएंगे, पांच क्वेश्चन तो तुम कर लोगे यार, ठीक है, इतनी अवेयरनेस तो होगी, तो ये कर सकते हो। बस Physics और Chemistry देख लो, बायो देख लो प्री के लिए, क्योंकि बायो से अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अगर आपने पहले कभी भी पेपर दिया हुआ है रेलवे का, इवन ग्रुप डी ही दिया हुआ है, तो भी आपको भाई क्वेश्चन का लेवल दिखा होगा, वहां पे बायो के क्वेश्चंस आते हैं, तो उसके लिए आपको प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा, ठीक है। अब जरा Syllabus डिस्कस कर लेते हैं कि हमारा Syllabus क्या होने वाला है for Physics, Chemistry and bio, क्या क्या पढ़ना है। एटलीस्ट मान लो आप मुझसे नहीं पढ़ोगे, किसी से और से पढ़ लो, या खुद से सारी चीजें पढ़ लो। तो आज समझते हैं व्हाट इज दैट, ठीक है। तो जरा मैं आपको क्लियरली सारी चीजें दिखा देता हूँ। देखो, हम डिस्कस करने वाले हैं Science का Syllabus. सिंपली हम किसका Syllabus डिस्कस करने वाले हैं, Science का Syllabus डिस्कस करने वाले हैं। अब आपने जो भी फॉर्म भरा हुआ है, LP, technician, RPF, RRB JE, RRB NTPC का फॉर्म भी आने वाला है। तो ये जो भी फॉर्म आपने भरा हुआ है, इवन प्री मेन सब में क्वेश्चंस आएंगे Science से, ठीक है। अब Science का Syllabus अगर हम डिस्कस करें तो आ जाओ देख लेते हैं। सबसे पहले तीन सब्जेक्ट्स होते हैं Science में, हमें पता है कौन कौन से, Physics होता है, Chemistry होता है और Biology होता है। मैथमेटिक्स नहीं होता है, मैथमेटिक्स अलग है, ठीक है। अब Physics, ठीक है, अब आपने Physics कहाँ से स्टार्ट किया, Science आपने कहाँ से पढ़ना स्टार्ट किया, फ्रॉम क्लास सिक्स्थ, ठीक है। क्लास फिफ्थ तक, फिफ्थ तक, फिफ्थ तक सीबीएसई के अंदर Science नाम का कोई सब्जेक्ट नहीं होता है। फिफ्थ में होता है ईवीएस, यानी ईवीएस की ही बुक आती है अलग-अलग नामों से, ठीक है। सिक्स से आपको particular S C I E N C E करके एनसीईआरटी की बुक मिलेगी, ठीक है। अब सिक्स्थ में आपने एक ही बुक के अंदर Physics, Chemistry, बायो पढ़ा, सेवेंथ में पढ़ा, एट्थ में पढ़ा, नाइन्थ में पढ़ा। तो ये कौन-कौन से चैप्टर्स होते हैं इसके अंदर, आज वो समझ लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Physics की। देखो Physics जो है, Physics की बात करें तो सबसे पहला चैप्टर जो होता है यूनिट और मेजरमेंट, यानी हम मेजरिंग सीखते हैं, कौन-कौन से मेजरमेंट्स होते हैं, कैसे कैसे मेजरमेंट इवॉल्व हुआ, कौन-कौन सी यूनिट्स होती हैं, कैसे हम यूनिट्स को कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपको सेंटीमीटर से मीटर, किलोमीटर, फिर इधर आ जाओ तो मिलीमीटर, है ना, तो ऐसे आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, ये सारी चीजें आपको इस चैप्टर में देखने को मिलेंगी। उसके बाद Next important chapter is motion. ये मैंने यूनिट्स बताए हैं, इसके अंदर अभी बहुत सारी चीजें हैं। मोशन के अंदर ही आपको बहुत सारी चीजें मिल जाएंगी। एक तो आपको टाइप्स ऑफ मोशन मिल जाएंगे, टाइप्स ऑफ मोशन मिल जाएगा, है ना। टाइप्स ऑफ मोशन के बाद आपको इसी के अंदर एक्सेलरेशन रिटार्डेशन मिल जाएगा, है ना, एक्सेलरेशन रिटार्डेशन मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें तो टाइप्स ऑफ मोशन के बाद एक्सेलरेशन रिटार्डेशन के बाद इसी के अंदर आपको मिल जाएगा और क्या, हाँ, वेलोसिटी, स्पीड, ये सारी चीजें मोशन के ही अंदर आएंगी। अगर एक्सेलरेशन आ गया तो ऑब्वियस सी बात है वो भी आएगा। नेक्स्ट चीज है फोर्स, ठीक है। फोर्स में भी बहुत सारी चीजें हैं, फोर्स एंड प्रेशर भी कह लो, यहाँ पे एक और ऐड कर लो, फोर्स एंड प्रेशर, ठीक है। ये पूरी एक यूनिट है फोर्स एंड प्रेशर की, इसमें अलग-अलग चीजें आपको पढ़नी है, इसी के अंदर आपको फ्रिक्शन भी पढ़ना है, तो ये सारी चीजें आपको फोर्स में मिल जाएंगी। देन लाइट, आपको पता है, आपने अगर लाइट की बात करी है अगर हमने, तो सिक्स्थ में भी लाइट का थोड़ा सा पार्ट है, सेवेंथ छोड़ दो थोड़ा सा होगा या नहीं होगा, एट्थ में है, फिर टेंथ में है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से यहाँ तक बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको types of mirror, types of lenses, ये सारी चीजें आती हैं, फॉर्मूला आते हैं, तो यहाँ से न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, ठीक है, यहाँ से न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, और ये फॉर्मूला बहुत लोग भूल जाते हैं तो सॉल्व नहीं हो पाता है। तो ये अगर आपने पढ़ लिया तो आपको नंबर मिल जाएंगे, क्योंकि फोर्स आप रिलेट कर सकते हो, मोशन आप रिलेट कर सकते हो, ठीक है। लाइट को थोड़ा सा रिलेट करना, उसके फॉर्मूले याद रखना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। मैग्निफिकेशन पूछ दिया, फोकल लेंथ पूछ दिया, image distance, object distance, lens और मिरर्स में, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी। देन इलेक्ट्रिसिटी, ये भी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी के अंदर आप चार्जेस के बारे में पढ़ते हो, है ना, चार्ज कैसे कैलकुलेट करते हैं, करंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, वोल्टेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, है ना, वोल्टेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सारी चीजें आपको इसके अंदर पढ़नी है, ठीक है। और एक और यूनिट है जिसमें आपको मिल जाता है साउंड, ये भी एक इंपॉर्टेंट यूनिट है, यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। इसी में आप डेसिबल वगैरह के बारे में पढ़ते हो, ठीक है, हर्ट्ज, फ्रिक्वेंसी, ये सारी चीजें आपको साउंड के अंदर मिलती हैं। अब अगर हम बात करें तो ये हो गया हमारा Physics का Syllabus. Physics के Syllabus के बाद अब हम बात कर लेते हैं Chemistry के Syllabus की, ठीक है। तो first let me erase these things, पहले मैं इसको इरेज कर देता हूँ ताकि Chemistry का भी Syllabus हम आपसे डिस्कस कर लें, ठीक है। या तो भैया पढ़ना तो पड़ेगा, नहीं पढ़ेंगे तो गड़बड़ा जाएगा सब व्यवस्था, है ना, तो पढ़ना तो पड़ेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें Chemistry की, तो Chemistry की बात करो सबसे पहले आता है मैटर, ठीक है। ये आप सभी को पता है, anything that occupies space, has mass, can be perceived by our senses, इसको हम मैटर कहते हैं। मैटर के बाद हम एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ते हैं, एटम्स क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, एलिमेंट्स क्या होते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर की। एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपको अलग अलग मॉडल्स मिल जाएंगे कि ये मॉडल किसने दिया था, वो मॉडल किसने दिया था, ठीक है। जैसे रदरफोर्ड का मॉडल हो गया, थॉम्सन का प्लम पुडिंग मॉडल हो गया, ठीक है। तो रदरफोर्ड का मॉडल को क्या कहते हैं, प्लानिटरी मॉडल कहते हैं, तो ये कैसे आया। फिर हेनरी मोजले का, सॉरी हेनरी मोजले मैं कह रहा हूँ, नील बोर का एटॉमिक मॉडल हो गया, हेनरी मोजले ने तो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की बात की थी, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो गई। इसके अलावा केमिकल रिएक्शंस क्या होते हैं, कैसे हम केमिकल रिएक्शंस को बैलेंस करते हैं, किस तरीके से हम केमिकल रिएक्शंस, कितने टाइप के केमिकल रिएक्शंस होते हैं, ये सारी चीजें हो गई। Acid bases and salt important chapter again, acid क्या होता है, बेस क्या होता है, सॉल्ट क्या होता है, लिटमस टेस्ट पूछ लेता है, फेनोप्थलीन मिथाइल ऑरेंज के साथ कलर्स पूछ लेता है एसिड का बेस का, पीएच वैल्यूज अगर इतनी है तो वो एसिड है या बेस है, ठीक है, न्यूट्रलाइजेशन क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको इस चैप्टर में मिल जाएंगी। मेटल्स नॉन मेटल्स, मेटल्स क्या होते हैं, नॉन मेटल्स क्या होते हैं, रिएक्शंस कैसे होती हैं मेटल्स की, नॉन मेटल्स की रिएक्शन क्या होती है, physical property, chemical properties. Periodic table आपको पता है पीरियोडिक टेबल क्या है, कैसे है, atomic size, atomic weight, electronegativity, electropositivity, ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। Carbon and its compound important chapter है, ठीक है। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड आपको नोमेनक्लेचर पूछता है, ठीक है। एलपी के पेपर में जो 2018-19 वाला पेपर था उसमें आया था, ठीक है, एकदम आया था, प्री में भी आया था, मेंस में भी आया था नोमेनक्लेचर। तो ये हो गया आपका Chemistry का Syllabus. बात कर लें बायो के Syllabus की, तो बायो में देखो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, जितनी मेहनत करनी है वो आपको सिर्फ प्री में करनी है, उसके अलावा आपको बायो भूल जाना है, ठीक है। क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स, ऑर्गेनिजम्स को हम कैसे क्लासीफाई करते हैं, five kingdom classification, three kingdom classification, whatever the things, ये सारी चीज़ें। देन साइटोलॉजी, सेल्स के बारे में, जेनेटिक्स, ठीक है। उसके बाद बॉटनी, बॉटनी में आप बॉटनी में आप पढ़ते हो, हाँ, प्लांट्स के बारे में, प्लांट्स की मॉर्फोलॉजी पढ़ते हो, प्लांट्स के बिहेवियर के बारे में पढ़ते हो, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं बॉटनी के अंदर। देन देखो plant morphology, plant tissue, photosynthesis, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। देन जूलॉजी, जूलॉजी में आप ह्यूमन बॉडी के बारे में पढ़ते हो, ह्यूमन बॉडी के अलावा और भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद ह्यूमन ब्लड की बात करेंगे, क्या क्या होता है ह्यूमन ब्लड में, कैसे ह्यूमन ब्लड के कौन कौन से कंटेंट्स होते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ह्यूमन बॉडी के सिस्टम्स क्या क्या होते हैं, digestive system, excretory system, then respiratory system, ये सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। न्यूट्रिएंट्स, कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स आपको लेने चाहिए, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, मैक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, बैलेंस डाइट क्या होता है, ये सारी चीज़ें। Then human diseases, human diseases से क्वेश्चन आते ही आते हैं कि इसकी डिफिशियंसी से कौन सी डिजीज होती है, इस विटामिन की डिफिशियंसी से कौन सी डिजीज होती है, कार्बोहाइड्रेट की डिफिशियंसी से कौन सी डिजीज होती है। तो ये टोटल Syllabus है आपका Chemistry, Physics और बायो का, ठीक है। अब आपको यही पढ़ना है और इसको इतने अच्छे से पढ़ना है, इस Syllabus को, इन दोनों Syllabus को इतने अच्छे से पढ़ना है कि आपका प्री प्लस मेंस दोनों कवर हो जाए, ठीक है। प्री प्लस मेंस दोनों ही कवर हो जाए, आपको Physics और Chemistry दोनों ही ऐसे पढ़ने हैं, ठीक है। अब रही बात कि कहाँ से पढ़ेंगे, तो ये है आपका अप टू टेंथ तक का Syllabus. तो अगर आप चाहो तो आप एक बुक फॉलो कर सकते हो, मैं कोई भी फालतू की बुक आपको नहीं बताऊंगा, लूसेंट फॉलो कर लो, काम हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद भी लूसेंट को पढ़ना कैसे है, तो प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। आज है संडे, ठीक है, यानी आज की डेट क्या है, आज की डेट है, आज की डेट है सात आठ, या आज की डेट है आठ तारीख, ठीक है, एट सितंबर, ठीक है, 2024, ठीक। ये वीडियो आपको आज मिल रही है। अब इसके बाद आपको नाइन्थ सितंबर से, ठीक है, रेगुलर वीडियो मिलती रहेगी Physics, Chemistry और बायो की, ठीक है। बहुत बड़ी बड़ी वीडियोस नहीं होंगी, चैप्टर वन, यूनिट वन से स्टार्ट करेंगे इसके सारे चैप्टर्स, इसमें मैटर से स्टार्ट करेंगे, इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो बेसिक इंट्रोडक्शन से, बायो तो हम इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे कि इंट्रोडक्शन क्या है, कहाँ से आया, ठीक है, इंट्रोडक्शन क्या है, कहाँ से आया, कैसे ये Syllabus, ये चैप्टर बायो स्टार्ट हुआ। Chemistry में भी introduction plus matter, intro plus matter, और यहाँ यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट से स्टार्ट करने वाले हैं। तो ये चीज़ें हम स्टार्ट करेंगे। तो सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, जल्दी ही मिलेंगे। और एक और चीज़ कि आपको अगर पढ़ना है तो देखो भाई, अभी से मैं आपको ले मान के चलता हूं कि आपके पास जेई का एग्जाम देने के लिए, या छोड़ो यार, आपको जो सबसे नियरेस्ट एग्जाम है वो भी अगर मैं मान के चलूं तो आपका, आपके पास सिक्सटी डेज है, सिक्सटी डेज है, उससे पहले एग्जाम नहीं होने वाला है, मैं जानता हूं, क्योंकि टीसीएस एग्जाम लेने वाली है और टीसीएस के पास अभी डेट्स खाली नहीं है, क्योंकि अभी तो CGL स्टार्ट हुआ है, कल से स्टार्ट होगा CGL, सॉरी आज से, हाँ CGL स्टार्ट हुआ है, CGL के बाद अब आपका स्टार्ट हो जाएगा क्या, MTS, ठीक है। तो ये दोनों एग्जाम्स तो अभी टाइम लेंगे, ठीक है, उसके बाद ही कोई डेट खाली मिलेगी तो आपको रेलवे का एग्जाम स्टार्ट होगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपकी जो एग्जाम्स हुए हैं वो उनके रिजल्ट्स आने आएंगे, तो ये आप देख लो भाई, आपके पास एटलीस्ट सिक्सटी डेज है, हमारे साथ मिलके चलिए, फॉलो करिए हमें, ठीक है, फॉलो करिए हमें दोनों जगह पे, ठीक है। कहाँ कहाँ पे फॉलो करोगे आप, तो एक तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, इंस्टा पे फॉलो कर लो, अपडेट्स मिलती रहेंगी। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्योंकि जो भी हम पढ़ेंगे उसका पीडीएफ आपको मैं यहाँ पे दे दूंगा तुरंत ही, ठीक है। जैसे ही वो लेक्चर खत्म होगा यू विल गेट द पीडीएफ, ठीक। तो ये तीन चीज़ों पे आप फॉलो कर लो, लाइक कर दो वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो वीडियो को। जितना ज़्यादा आप करोगे यार उतना ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, उतना ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा, उतना ज़्यादा रीच होगी, ठीक है। आपके फ्रेंड्स को बताइए और पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। आज के लिए इतना ही। मैं, मैं Shekhar signing off from this. Let's start the things from tomorrow. पहली वीडियो आपको कल मिल जाएगी, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care everyone.